News 18 इंडिया वो राश्पती के सामने रखेगी कई महिलाओं ने पराथ ही MC नेता शाजान शेक पर उनका यौन शोशन कारोप लगाया और उसी मामले की जानकरी जुटाने के लिए BJP की 6 सदस्यों की टीम जिसमें 5 महिला होती है और एक ब्रिजलाजी होते हैं जो BJP के सांसद मुझूद रहते हैं लेकिन सभी को रोक दिये राता है रामपुर में ही और आगे नहीं जाने दिया राता ये दलील देते हुए कि हमें उपर से ओर्डर आया है कि आप इससे आगे नहीं जा सकते अब BJP इस पूरे मामले को लेकर राष्टपती के सामने भी जा सकती है और ये अपील भी की जा रही है अला कि जो एक अभी आपके इंड्रिय मंत्री थे आपने सुना भी किस तरीके से वह अपील कर रहे है कि अगर नहीं समल पा रहा है लगवा दिजे राष्टपती शाष्ट हम लोग उच्छ न्यायलाई में अरजी करेंगे कि कानूनी तौर पे हमें वहाँ पे जाने की अनुमत ही दे और हम लोग संदेश खाली जाके रहेंगे हम यहां के बाद एक बार हम लोग जाके राष्टपती जीशे भी मिलेंगे दिली जाके जाएंगे जरूर पक्तेश काली जाएंगे और इन सब के बीच बड़ी खबर ये कि केंद्री मंची निसित प्रमाडिक ने ममसा सरकार के उपर बड़ा बयान दे दिया है और उन्होंने बंगाल सरकार को आड़े हाथ लेते वे ये का कि अगर ममता बेनर्जी से बंगाल के कानून विवस्ता नहीं समल रही है तो फिर वो केंद्री से मदद मांगे केंद्री उनका साथ जरूर देगा ये बड़ी खबर इस वक्क के आपको बता रहे हैं निसित प्रमाडिक ममता बेनर्जी के उपर करारा हमला बोलते वे दिखाई दिये साफ साफ परो ने का कि ममता बेनर्जी अगर बंगाल को समाल नहीं पा रही है तो फिर केंद्री से मदद क्यों नहीं मांगती है ममता बेनर्जी से ये समाला नहीं जाता तो ममता बेनर्जी एक बार अगर बोलेंगे कि उनसे समाला नहीं जा रहा है तो हूम मिनिस्ट्र उनको पूरी तरह से सायदा करने के लिए तयार है, सिंटल फोर्स पूरी तरह से तयार है, और इस situation को damage control करने के लिए केंदर स्वार्कार पूरी तरह से राजय के साथ खरा रहेगा और अगर सेख साजान और ये जो सभी दुश्कृती है इनको ढूनने में भी उनको केंद्र का मदद चाहिए वो भी केंद्र करने के लिए प्रस्तुत है राजनितिक बयान आप सुनी रहे हैं हमारे साथ हमारी सायोगी आशिका लाइफ जुड़रें कर उकलेते हैं प्रस्तिक बाद चाहिए जाती है और उसके बाद शुरू कर दी जाती है और इसे लेकर के सियासी घटना करम तो आगे चल रहा है लेकिन प्रशासनिक कुछ भी नहीं कदम उठाए जा रहे हैं फिलाल और यही गुसे का कारण भी है मैला होगे देखे घर के बीतर जो मैला है रहती है वो बाहर निकल करके अगर हाथ में डंडे और जाडू लेकर के ग्रोप प्रदर्शन करती है तो यह अपने आप में बड़ी घटना है और इसे लेकर के इस मामले में देखे सिर्फ एक गिरफतारी हुई है वो भी तब जब उत्तम सरदार को टी एंसी ने निकाल दिया उसके बाद पुलिस ने उसकी गिरफतारी की है और जो प्रमुकारोपी है शेक्षा जहां जो की पीडी की टीम पर हमले का मास्टर माइंड है वो कहां चुपा है ये किसी को मालूम नहीं है ये पुलिस भी नहीं बता पा रही है तो नराजगी जिनके खिलाफ है वो एक तरफ और दूसरी तरफ सियासत इसे लेकर के चल रही है मंतव एनरजी ने आरोप सीधे सीधे बीज बहुत बड़ी नाखामी है इसके साथ आशका ये भी बताईए कि अब तो सुप्रीम कोट जाने की तैयारी बीजेपी कर रही है इसे लेकर क्या जानकारी बात दिंकली है तो दूर तलग जाएगी वाला मामला है क्योंकि एक तरफ यहां हाई कोट का दरवाजा खट-खटा चुके हैं अब ये मामला सुप्रीम कोट में पहुचेगा और जाहिर है ये जो मामला है इसे बड़ा बड़े सर पर भाजपा की तरफ से उठाया जाएगा बिल्कुल आशिका यही बात हजम नहीं होती कि प्रशाशन अब तक शाजहां शेक के कॉलर तक नहीं पहुच पाया है जब इतनी माइलाएं आवाज उठा रही है इडी की टीम पहुच्टिया पत्राफ कर दिराते हैं मेरा लागे बड़ते हैं संदेशकाली का दौरा करने वाले राश्ट्रिय अनसूचित जाती आयोग वहां के हाला देखने के बाद बंगाल में राश्पती शाशन लगान प्रश्पता है उसको असमान कर सकता है और उधान में बंगाल का लोगों को साथ जो अद्मिनिस्टेशन हैं क्या वह भीटा UK में यह आप सब कर कर सकता है इसमें आप सोच सकता है देश में किसी भी स्टख doughba और है बहुत सरे और सका вып्रॉष सरकार होता है किसी भी स्टेट में पराद में जागा में DMSC present नहीं हुआ है यह protocol में होता है और काल जाब चीफ सेक्रेटरी होम सेक्रेटरी डीजीपी सब को मैंने लेटार लिखके हम लोग उदार गया था बार बार लोग अपोस कर रहा है जाप मात आ जाईए इधर का हाल खराब है मैंने बला हाल खराब है तो आप कुछ बवस्ता नहीं करेगा तो हम लोग आपना वावस्ता करके हम लोग दजगारी पूरा होटेल रूम बूकिंग करके हम लोग पूरा टीम लेके क्मिशन जाकर पहुज गया था बहुत कोशिस किया था इधार उधर घुमने का लेकिन हमारा सोर्स था और उसी सोर्स लेक कर रहा है यह बहुत सर्मिंदे का बाद है तो इसलिए हम लोग जो रिपोर्ट बनाया है उधान में पुलिश अधिकारी पड़े अधिकारी मोजुद रहने का बाउजित भी कमिशन के अभट किया है उसके बाद हमारा पास कोई रस्ता नहीं था जो रिपोर्ट दी है आपने नहीं है क्या महा महीम ने आपको आश्वासन दिया अपनी उन्होंने हमारा बात सुना है और विसने देख रहे और आपनी जो रिपोर्ट दिया इस पर हो चर्ष्टा करकर हम जरूर कुछ कर वाई करेंगे हमसे बातचित करने के लिए धन्यवाद कैमरा परसन कमल देव के साथ नीरश कुमार न्यूजेटीन इंडिया दिल्ली अपने आज के पहले से सारे करक्रम ग्रद कर दिये हैं सूत्र ये बता रहे हैं कि वो आज बोपाल आकर यहां से फिर दिल्ली के लिए सीधा रवाना हो जाएंगे और ऐसे वक्त में जब कि दिल्ली में बीजेपी के दो दन की नाश्टे आदिवेशन चल रहा है कमल नाथ के बीजेपी में शामिल होने के आजकलों से सियासी बाजार अब और गर्म हो चुका है बेटे के साथ वो शामिल हो सकते हैं बीजेपी में इन चर्चाओं में तड़का लगाने का काम खुद मद्रप्रदेश बीजेपी के अद्धक्ष बीडी शर्मा ने कर दिया है जब उनसे ही पूछा गया कि क्या कमलनाथ बीजेपी में आ रहे हैं तो फिर उनका कहना था कि बीजेपी के नेत्रेत उपर यकीन करने वाले लोगों के लिए पार्टी के दर्वाजे खुले हैं बड़ी बात इन सब के बीच कि नकुलनाथ उन्हों ने ट्विटर के उपर सोशल नेट्वरकिंग साइट एक्स के उपर वो जो कॉंग्रेस नेता लिखा हुआ था उसे अटा दिया है अब यह तो कमनला जी से आपको भूजना पड़ागा भारती जनता पार्टी ने सेधानतिक तौर पर अगर किसी को लगता है कि भारती जंता पार्टी के नेत्रतों में उनकी नीतियों पर विश्वास करते हुए हमारे नेत्रतों के बर्जन का विश्वास बनता है तो ऐसे लोगों के लिए दरवाजे खुले चुनाव के मुहाने पर खड़े हैं और अगर कमलनाथ भी बीजेपी चले जाते हैं तो ये कॉंग्रेस के ले एक बहुत बड़ा जटका हुआ इन सब के बीच में कॉंग्रेस के निता दिखविजे सिंग ने कमलनाथ के बीजेपी में शामिल होने की चर्चाओं को महस अफ़ बता दिया है दिखविजे सिंग ने का कि कमलनाथ के बीजेपी में जाने की उम्मीद ही नहीं है उनसे कली मेरी बाचीत हुई दिखविजे सिंग ने का कि जिस शक्स ने नहरू परिवार के साथ खड़े ओकर लड़ाई लड़ी है ऐसा शक्स सुनिया गांधी और इंद्रा गांधी का परिवार नहीं छोड़ सकता है ये आज की बहुत बड़ी खबर बहुत बड़ी राजनुते खलचल क्योंकि अब ये शक इसलिए गयरा रहा है कि वीडी शर्मा क्या कह रहे हैं कारेक्रमों को रद करना दिल्ली आना के सोरिशारा का मला जी से बात्चीत सारे दस गैरा बजे हुई है वो चिन्दवाडा में है और जिस व्यक्ति ने अपने गाजनेतिक जीवन की शुरुवात नहरू गांधी परिवार के साथ उनके पीछे साथ में खड़े होकर उस समय लड़ी थी जब पूरी जन्ता पार्टी और केंद की सरकार इंद्रा जी को जेल भेज रही थी उस आदमी को आप कभी उम्मीद भी कर सकते हो कि ऐसा आदमी कभी कॉंग्रेस और सोनिया गांधी जी के परिवार को छोड़के जाएगा इंद्रा जी के परिवार को छोड़के जाएगा आपक क्या ये खबर दे रही है कि कमल नाथ जो सबसे वफदार है सोनिया गांधी परिवार के वो क्या बीजेपी की तरफ जा रहे है कमल खिलाने अटकलें तो बहुत ज़ादा हैं क्योंकि लगातार जब चिंदवारा की जो आजiny आज के कायरेकम थे कामलाथनने सारे कायरेकम दर्स्त की हैं इसके साथ साथ उनका दिल्ली जाने का कायरेकम बना है और वो अपने सांसत बेटे के साथ पीजेपी में शामेर हो सकते हैं इस बात को लेकर पूरा सियासी बादार भूपाल से लेकर दिली तक गरम है और इसमें एक कहानी जो है कि कमलनाथ जब इसके जो अभी राज्यसभा की चुनाओ हुए तो बीच में अटकले चलती रही कि पार्टी उनको मद्धिप्रदेश से राज्यसभा में कमलनाथ जाना अभी कांग्रेस के पास है जहां से नकोलनाथ समस्द है और सच्चा यह है कि पिछली वार वहां भी जो मार्जन था कांग्रेस और बीजेपी की बीज़ वह भी बहुत घटकर कम हो गया था तो जाहिर तो पर अटकले तो गरम है इस बात में कोई इनकार नहीं कर सकता और सुनकर कि क्या कमलनाथ कांग्रेस बीजेपी में जा सकते हैं तो जवाब कोई नहीं देता था अब लेकिन दिगविजा सिंग से लेकर वीडी शर्मा सब इस बात का जवाब दे रहे हैं और एक दलील के साथ जाहिर तो जाहिर तो पर अटकलों का बाजार गर में लेकिन आपके पास में आ रही हूँ बीजेपी में वो जाएंगे तब क्या मांग रहेगी क्योंकि कुछ न कुछ तो बारगेंद जरूर किया जाएगा देखे भारतिय जंता पाटी में कोई नेता सामिल होता है कॉंग्रेस के ज़्यादा तर चेहरे जो सामिल हुए हैं उन्हें राज्यसभा का पद तो दिया ही गया भी आर्पी एंसिंग को उत्तर प्रदेश से दिया गया इससे पहले जो तीरा दिते सिंध्या जो खुद मध प्रदेस से थे वह शामिल हुए देखे कमकल नाथ और नकुलनाथ को लेकर अटकले हैं नकुलनाथ के बायो से यानि ट्वीटर से एकस बायों काॉंग्रेस मिसिंग है उनके बायो से यानि उनके प्रोफाल पे आगा साद को रही बाताऌ टोड़ी देर पहले ben ओंग्रेस प्रदेश से ये भी कॉंग्रेस का सुतरों ने बताया है कि एक जो उम्मिद्वार वहां से आए हैं मध्ध प्रदेश से उसमें कमलनात की सहमती ली गई थी लेकिन कमलनात की दूसरी नाराजगी भी हो सकते हैं जिस तरह से आज सारे घरकरम उन्होंने रद किये एक लौजिक बनतानी अठकले बहुत तेज है खबरे हैं इस बीच कमलनात दिल्ली पहुँच रहे हैं तो बीजेपी में शामिल हो जाएं और कॉंग्रेस के वरिष्ट नेताओं का जो दावा है जो बाते हैं वो सही साबित हो इस बारे में अभी बताना या कुछ कहना बड़ा मुश्कि लेकिन कमलनात को लेकर दिल्ली से लेकर मध्यप्रदेश तक अठकले हैं कि वो और उनके बेटे बीजेपी में शामिल हो सकते हैं मुझे नहीं लगता कि वो कॉंग्रेस छोड़के जाएंगे और किसी दूसरी पाटी में शामिल होंगे तो दिखिए ये दावे तो किये जा रहे हैं लेकिन राजनीती में आप किसी भी तरीके की संभावना से कतई इनकार नहीं कर सकते अगर बिहार में नितीश कुमार जब कई बाते कहते हैं साथ चलने की बात होती है लेकिन जब दिल नहीं मिलता तो अगर वो जा सकते हैं तो शायद कुछ भी हो सकता है मनोज का मैं फिर से रुक करूँगी कर सकते हैं कर सकते कर सकते है वो है अगर